अच्छा, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दो ऐसे नामों के बारे में जिसको लाखों लोगों ने पढ़ा और उनकी ज़िंदगानियाँ बदल गई। यहाँ तक कि हिंदू भाइयों ने, मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन उन्होंने भी इसको पढ़ा तो उनकी ज़िंदगानियाँ संवर गई। उन्होंने जिस मकसद के लिए इसको पढ़ा वो मकसद पूरा हुआ, जिस काम के लिए इसको पढ़ा वो काम पूरा हो गया, जिसको पाने के लिए इसको पढ़ा वो पा चुके। कई लोग तो इसकी बदौलत अमीर बन चुके हैं, मालदार हो चुके हैं। जिन्होंने माल व दौलत पाने के लिए इस वजीफ़े को किया था उनको अल्लाह ताला ने माल व दौलत से नवाज़ दिया है। जिसकी किस्मत में औलाद नहीं थी, जिसको औलाद नहीं हो रही थी, अल्लाह ताला ने उसको औलाद नवाज़ दी। जिसका घर कारोबार अच्छी तरीके से नहीं चलता था, जॉब नहीं मिलती थी, नौकरियां नहीं मिलती थी, अल्लाह ताला ने इस अमल की बदौलत उनको हर चीज़ से नवाज़ दिया, हर चीज़ उनको नवाज़ दी। ये वजीफ़ा आपकी हर परेशानी में काम आता है, हर परेशानी में आपका साथ देता है, हर मुसीबत बलाओं को दूर करता है, चाहे वो कैसी ही मुसीबत क्यों ना हो। या अगर आपके दुश्मन आपको परेशान करते हैं, या फिर आपको नौकरी नहीं मिलती, जॉब नहीं मिलती, या फिर आपका रिश्ता नहीं होता, इन सभी मसलों के लिए ये वजीफ़ा सबसे ज़्यादा बेस्ट है। अगर इस वजीफ़े को Sirf Teen Din आप कर लेते हो, ज़्यादा दिन नहीं, Sirf 3 दिन करते हो, तो कसम से आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। जो भी काम के लिए, जिस भी काम के लिए आप इसको करोगे, अल्लाह ताला वो पूरा कर देगा। ये अमल इतना ज़्यादा बाबरकत है कि फ़ौरन ही इसका रिज़ल्ट आपको देखने को मिल जाता है, यानी कि आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगता, Sirf 3 दिन आपको अच्छी तरीके से करना है। करना क्या है वो मैं बता देता हूँ आपको। आपको सबसे पहली चीज़ ये है कि आपको नमाज़ों की पाबंदी होना ज़रूरी है। हिंदू भाई हमारे नमाज़ें नहीं पढ़ते तो कोई हर्ज वाली बात नहीं है, वो डायरेक्टली भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आपको जुमेरात का दिन लेना है। जुमेरात नहीं है तो फिर आप मंगल के दिन कर सकते हो, मंगल भी नहीं है तो फिर आप पीर के दिन भी कर सकते हो, ठीक है। इन 3 दिनों में आप कभी भी कर सकते हो। करना है आपको रात के वक्त में, जब सब सो जाते हैं, सुनसान हो जाता है, खामोशी हो जाती है, उस वक्त में आपको करना है। एक अलग कमरे में जाना है, अगर कमरा है तो, नहीं है तो फिर आप जो है तो जहाँ पर नमाज़ें वगैरह पढ़ते हैं वहाँ पर भी कर सकते हो, किचन रूम है वहाँ पर भी कर सकते हो, ठीक है। तो वहाँ पर जाना है आपको और बैठना है अदब के साथ में, वज़ू के साथ, वज़ू करके जाना, ठीक है, वज़ू के साथ होना चाहिए। तो आपको बैठना है अदब के साथ में। और तो सबसे पहले आपको 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है, जो भी दरूद शरीफ आपको याद हो वो आप पढ़ सकते हो। उसके बाद में 100 मरतबा या हादियू अल रहीम, या हादियू अल रहीम, या हादियू अल रहीम, ये आपको 100 मरतबा पढ़ना है। उसके बाद में फिर आप 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ लीजिए और जो भी आपकी ख्वाहिश है, जो भी आपकी तमन्ना है, उसको दिल में रखिए और उसको 100 मरतबा पढ़कर वहाँ से उठ जाइए। दूसरे दिन भी आपको यही मामूल रखना है, तीसरे दिन भी यही मामूल रखना है। 3 दिन तक आपको रेगुलर इसको करना है और तीसरे दिन जो भी चीज़ आप चाहते हो अल्लाह ताला वो आपको नवाज देगा। जिस भी काम के लिए आपने ये अमल किया होगा अल्लाह के करम से वो पूरा हो जाएगा। तो इसको करके देख सकते हो आप, ज़्यादा पढ़ना नहीं है, 100 मरतबा आपको पढ़ना है। या हादियू अर रहीम बहुत ही आसान है, हर कोई इसको कर सकता है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करके जाए।